नमस्कार साथियों, आप सभी का इस क्लास में स्वागत है। आज हम इस क्लास में सामाजिक आंदोलन के अंतर्गत जनजातीय आंदोलनों पर चर्चा करने वाले हैं। कल हमारी क्लास बीच में रह गई थी टेक्निकल प्रॉब्लम के कारण, तो उसके दो बिंदु बच गए थे सामाजिक आंदोलन के, सामाजिक आंदोलन के सिद्धांत एवं चरण, जो आज हम इस क्लास के अंत में लेंगे। और आज मुख्य रूप से हम जनजाति जो आंदोलन है, संथाल आंदोलन, ताना भगत आंदोलन, बिरसा मुंडा द्वारा किया गया आंदोलन, भील जनजाति का आंदोलन और कुछ अन्य महत्वपूर्ण आंदोलन है, उन पे चर्चा करने वाले हैं। तो सबसे पहले प्रश्न आता है कि जनजातीय आंदोलन क्यों होते हैं। तो भारत में जनजातियां बहुत सारी है और उनके कारण भी बहुत सारे हैं। हाँ, कुछ समानताएं ये है कि भारत की अधिकांश जनजातियां मुख्य रूप से मध्य भारत में निवास करती है। लगभग पिचासी प्रतिशत जनजातियां। जनजातीय दृष्टिकोण से कईयों ने तीन भागों में बांटा है, कई विचारकों ने चार भागों में भारतीय भारत को बांटा है। तो मध्य भाग में सर्वाधिक जनजातियां निवास करती है। मध्य प्रदेश में संख्या के हिसाब से सर्वाधिक जनजातियां हैं। तो छोटा नागपुर पठार, यहाँ पे संथाल हो, मुंडा, झारखंड की जनजातियां हैं, तो इसे जनजातीय बेल्ट कहते हैं। तो ज्यादातर जो आंदोलन है वो यहाँ पर हुए हैं। और इसके कारण ये है कि जनजातियों का हजारों वर्षों तक वनों पर एकाधिकार रहा है, वो वन को अपना घर समझते हैं। लेकिन औपनिवेशिक काल यानी अंग्रेजों के आगमन के बाद, क्योंकि अंग्रेजों का उद्देश्य क्या था, आर्थिक शोषण करना था, तो वो वनों को छोड़ने वाले तो नहीं थे। तो उन्होंने क्या किया, धीरे धीरे वनों पर अधिकार जमाना शुरू कर दिया। और जो आदिवासी थे, जो जंगलों के मूल निवासी थे, उनको वहां से बेदखल होना पड़ा। तो अंग्रेजों ने स्वयं और जमींदारी प्रथा के माध्यम से बेदखल करना शुरू किया। तो इसके विरोध में जो औपनिवेशिक काल में आंदोलन हुए थे, वो इसके विरोध में आंदोलन हुए। तो जनजातीय आंदोलन को हम तीन भागों में विभाजित कर सकते हैं, इसके कालानुक्रम को तीन भागों में विभाजित कर सकते हैं। सत्रह सौ नवासी से अठारह सौ साठ के जनजातीय आंदोलन, जो कि मुख्य रूप से औपनिवेशिक शासन के बजाय उस समय के राजाओं के खिलाफ होते थे। अठारह सौ साठ से उन्नीस सौ बीस तक, उन्नीस सौ बीस में गांधी जी के आगमन से पहले तक और बाद में गांधी जी का जब आगमन हो गया था तो उन्होंने जो आंदोलन चलाए थे उनके साथ भी जनजातीय आंदोलन चले थे। तो उन्नीस सौ बीस से उन्नीस सौ सैंतालीस तक के आंदोलन, ये तीन चरण में इनको हम विभाजित करते हैं। तो पहले बात करते हैं कि आंदोलन है वो कौन कौन से हैं। देखो, जनजातीय आंदोलन बहुत सारे हैं। अगर हम एक एक पे अध्ययन करने लगे ना तो दस घंटे की क्लास भी कम पड़ जाएगी। कम से कम जब मैं पढ़ रहा था तो साठ या पैंसठ जनजातीय आंदोलनों के नाम आए। तो हम जो महत्वपूर्ण जनजातीय आंदोलन है उन पे ही चर्चा करने वाले हैं। पहला जनजातीय आंदोलन जो माना जाता है महत्वपूर्ण, वो है संथाल आंदोलन। क्या है? संथाल जनजाति का आंदोलन। ये 1855 से 1856 के लगभग चला था। मुंडारी भाषा बोलने वाली संथाल ने ये आंदोलन अंग्रेजों और उनके जो जमींदार थे, उनके जो साहूकार थे अंग्रेजों के, क्योंकि अंग्रेजों ने डायरेक्ट उन पे अतिक्रमण नहीं किया था, जमींदारी प्रथा के माध्यम से जनजातियों पर उन्होंने नियंत्रण स्थापित करने का प्रयास किया था। तो इसके विरोध में संथाल जनजाति ने ये आंदोलन किया था। इस आंदोलन का नेतृत्व है सिद्धू मुर्मू और कानू या कान्हू ने किया। तो ये दो लोग हैं इसका नेतृत्व करने वाले। इसमें क्या हुआ था कि जमींदारों ने पहले तो इनको ऋण दिए थे, ऋण देने के बाद में अपनी मनमर्जी से ब्याज लगाया था। यहाँ कारण क्या होता है, देखो जब ऋण देते हैं तो कुछ डॉक्यूमेंट्स पे वो साइन करवा लेते हैं। तो और आदिवासी लोग थे बिल्कुल ही अनपढ़ थे, अशिक्षित थे, भोले भाले होते हैं, तो उनको इससे कोई मतलब नहीं था। उन्होंने कहा कि कोई बात नहीं, आप ऋण तो दीजिए, पर उनको ये नहीं पता था कि ये अंगूठा लगाने का मतलब क्या होता है। तो जमींदारों ने जो शर्तें रखी थी वो बहुत ही ज्यादा थी और वो ऋण है वो चुका ही नहीं सकते थे। तो धीरे धीरे उन्होंने क्या किया, जमींदारों ने भूमि अधिग्रहण, जमीन अधिग्रहण करना प्रारंभ कर दिया। तो इस बात से आक्रोशित होकर जून 1855 में हजारों की संख्या में संथालों ने विरोध किया और बाहरी लोगों को, बाहरी लोगों को अपने हथियारों से, उनके हथियार क्या थे, भाले थे, तीर कमान थी, उनसे मारकर भगा दिया। और उसके आसपास के जो भी जमींदार थे, साहूकार थे, अंग्रेज थे यहाँ, तो उन सबको वहां से भगा दिया। और ये जो आंदोलन है ये इसको वैश्विक स्तर पे पहचान मिली। कार्ल मार्क्स ने अपनी पुस्तक the notes of Indian history, notes of Indian history के अंदर इस आंदोलन का वर्णन किया है और रविंद्रनाथ टैगोर ने भी इस आंदोलन का वर्णन किया है। और इनके जो नेतृत्वकर्ता थे उनको संस्मरण करने के लिए, उनको सम्मान देने के लिए भी कुछ लिखा है। तो ये आंदोलन यहाँ पे प्रश्न इस प्रकार से आ सकते हैं कि वैश्विक स्तर पे आंदोलन या कार्ल मार्क्स ने किस janjatiy andolan का जिक्र किया अपनी पुस्तक के अंदर, तो संथाल आंदोलन का जिक्र उन्होंने किया था। इससे पहले अब मैं कह रहा था ना कि janjatiy andolan बहुत है, एक जनजाति ने कई बार आंदोलन किए, कई बार समाज janjatiy andolan किए। इससे पहले संथालों ने राजा के विरुद्ध 1771 में आंदोलन किया था।
खरवार आंदोलन भी संथालों से जुड़ा हुआ आंदोलन है, जो कि 1833 में भागीरथ मांझी के नेतृत्व में हुआ था। तो ये भी एक माना जाता है कि खरवार है वो भी संथाल जनजाति को ही कहते हैं। अब कई बार क्या आ जाता है कि कमेंट आते हैं कि सर आप ये गलत बता रहे हो। देखो, मैं अब संथाल जनजाति के बारे में तो नहीं जानता, मैं दो तीन किताबों से पढ़ता हूँ जो कि ऑथेंटिक बुक होती है। ये एक पूरी की पूरी बुक है बड़ी सारी जो जनजातियों से संबंधित है। नदीम हुसैन उसके थिंकर्स हैं, मैंने वहां से लिया है। तो हो सकता है अगर, या फिर मैं इग्नू की बुक से लेता हूँ या किसी यूनिवर्सिटी की बुक से लेता हूँ, अगर वहाँ गलत है तो मेरा भी गलत हो जाता है, क्योंकि मेरे को इनकी ज़्यादा नॉलेज नहीं है। तो मैं जो बुक होती है इग्नू की या यूनिवर्सिटी की, उनसे ज़्यादा मैटर लेने की कोशिश करता हूँ। आगे है मुंडा आंदोलन। मुंडा आंदोलन है वो बिरसा मुंडा के नेतृत्व में चलाया गया था। बिरसा मुंडा को जनजातीय आंदोलन का प्रतीक के रूप में समझा जाता है। ये आंदोलन सत 1899 और 1900 में बिल्कुल अपने चरम पे था। वैसे अठारह सौ पचानवे में शुरू हो गया था, लेकिन 1899 और 1900 ईस्वी के अंदर ये अपने पूरे चरम पर था। तो ये छोटा नागपुर पठार की मुंडा जनजाति है। तो बिरसा मुंडा ने लोगों को बताया कि मुझे ईश्वर के दर्शन हुए हैं और उन्होंने मुझे कहा है कि आप अपनी जाति का भला कीजिए। उन्होंने मुझे चुना है अपनी जनजाति के सुधार के लिए। तो इन्होंने लोगों को मुक्ति दिलाने के लिए, लोगों को मुक्ति दिलाने के लिए भगवान ने बिरसा मुंडा को भेजा है, ऐसा बिरसा मुंडा ने कहा। और ये मुक्ति दिला दिलाने की बात थी वो किससे थी? दिक्कू। दिक्कू शब्द का अर्थ होता है बाहरी लोग। तो बाहरी लोगों में जमींदार, साहूकार, ईसाई मशीनरियां, क्योंकि जब भी जनजातियां को, जैसे नागालैंड और मिजोरम में लगभग 90% जनजातियां ईसाई है, तो अंग्रेजों के साथ जो कहते हैं कि आर्थिक शोषण के लिए आए थे, लेकिन आर्थिक के साथ साथ उनका धार्मिक प्रचार करना भी प्रमुख उद्देश्य था। उन्होंने जैसे कि मुंडा जनजाति है, यहाँ के लोगों का धर्मांतरण करवाया और कहा कि हम आप लोगों की सहायता देंगे। और इसके बदले में क्या हुआ कि जो मुंडा जनजाति के लोग थे उन्होंने ईसाई धर्म ग्रहण कर लिया, लेकिन उनको कोई बेनिफिट नहीं मिला। और बिरसा मुंडा ने भी एक बार ईसाई धर्म है वो कर लिया था, बिरसा डेविस इनका नाम हो गया था। तो बिरसा मुंडा ने कहा कि भगवान ने मुझे बाहरी लोगों से मुक्ति दिलाने के लिए भेजा है। इन्होंने उपदेश देने शुरू किए और इनके जो उपदेश थे, क्योंकि ये ईसाई जो स्कूल था उसमें पढ़े लिखे थे, हिंदू इनके काफी जानकार थे, मुंडा खुद थे। तो इन तीनों जन जो समुदाय है उनका मिश्रण उनके विचारों में देखने को मिलता है। इन्होंने खूंटकारी व्यवस्था स्थापित की, जो अपनी ही जनजातीय में, उसमें उन्होंने क्या किया था कि मदिरापान का मदिरापान का त्याग कर दिया था, मांसाहारी त्यागने की बात इन्होंने की थी। यहाँ पे पशु बलि बहुत ज्यादा दी जाती थी। क्या दी जाती थी? पशु बलि बहुत ज्यादा दी जाती थी। तो पशुओं की बलि को रोकना इन्होंने चाहा था। तो इस प्रकार से पहले तो ये धार्मिक सुधार आंदोलन बना था, बाद में ये राजनीतिक बन गया। और अठारह सौ पिचानवे के अंदर बिरसा मुंडा ने लगभग 6000 युवाओं का अपना दल तैयार कर लिया और 25 दिसंबर अठारह सौ सतानवे को इन्होंने ईसाई मिशनरियों और अंग्रेजों साहूकारों पर हमला बोल दिया। और ये हमला बहुत ही खतरनाक था। इस समय जो भी यहाँ बाहरी लोग थे उन सबको मार दिया गया और ये है वो कोलकाता तक पहुंच गए थे। लेकिन बाद में रांची से सेना बुलाई गई दमन के लिए और उन्होंने इस आंदोलन का दमन किया। बिरसा मुंडा को हिरासत में ले लिया और हिरासत के अंदर ही 9 जून सन 1900 को बिरसा मुंडा की मृत्यु हो गई। लेकिन बिरसा मुंडा जनजातीय आंदोलन के प्रतीक बन गए। इनके जन्मदिन को, इनका जन्म है वो 15 नवंबर 1875 को हुआ था। 15 नवंबर 1875 को हुआ था। ये एक खास बात देखने वाली होगी कि जनजातीय आंदोलन के जितने भी नेतृत्वकर्ता थे ना, उनकी आयु लगभग 25 से 30 वर्ष थी। 20 से 30 वर्ष, 20 वर्ष और 25-30 वर्ष ही इनकी आयु थी। यानी बहुत ज्यादा बड़े लोगों ने इनका नेतृत्व नहीं किया, बहुत युवा अवस्था में इनका नेतृत्व मिला है। तो इनका जन्म उन्नीस सौ सॉरी अठारह सौ पिचहत्तर को हुआ था और उन्नीस सौ सतानवे में इनके नेतृत्व में, यानी 22 साल की उम्र के अंदर इन्होंने ये आंदोलन का नेतृत्व किया था। तो इनके जन्मदिन को 15 नवंबर को जनजातीय गौरव दिवस, जनजातीय गौरव दिवस घोषित किया गया है और ये परीक्षा में आ सकता है क्योंकि ये करंट का प्रश्न है। 15 नवंबर 2022 को जनजातीय गौरव दिवस बनाने की शुरुआत है वो की गई है। और इसके जन्मदिन को झारखंड से भी हम जोड़ के देख सकते हैं। झारखंड 28वां राज्य बना था भारत का और इसकी जो स्थापना हुई थी वो 15 नवंबर 2000 को हुई थी। कब हुई थी? 15 नवंबर 2000 को, यानी इनके जन्मदिन में ही इनकी स्थापना है झारखंड की हुई थी।
आगे है ताना भगत आंदोलन। कौन सा आंदोलन है? ताना भगत आंदोलन। ताना भगत आंदोलन है वो उरांव जनजाति में 1914 से 1920 के बीच में चला था और ये भी कुछ आंदोलन है वो बिरसा मुंडा की तरह ही है। यहाँ पे बिरसा मुंडा की भूमिका निभाई थी, वो थी जात्रा भगत। किसने निभाई थी? जात्रा भगत ने निभाई थी। ये भी एक सामाजिक सुधार आंदोलन था। सच्चिदानंद ने इसे सांस्कृतिक उत्थान आंदोलन कहा है। क्या कहा है? सांस्कृतिक उत्थान आंदोलन कहा है। तो अप्रैल 1419 में जात्रा भगत ने वही कहानी दोहराई थी जो बिरसा मुंडा की तरह दर्शाई थी। बिरसा मुंडा की तरह इन्होंने कहा कि मुझे धर्मेश, धर्मेश होता है मुंडा जनजाति का भगवान। तो उन्होंने कहा कि मुझे धर्मेश ने, भगवान ने दर्शन दिए हैं और कहा है कि मुंडा, सॉरी, मुंडा जनजाति को पशु बलि, मांस मदिरा, जमींदारों, अंग्रेजों से मुक्ति दिलानी है और इन्होंने उपदेश देना शुरू कर दिया। यहाँ भगत का अर्थ होता है, भगत का अर्थ होता है कि जो ओझा होता है, जो जादू टोना करता है, वहां से होता है। लेकिन इसमें उरांव जनजाति में कहा गया है कि भगत से तात्पर्य शुद्ध संस्कार या भगवत भगत, यानी भगवान के भगत से भगत से तात्पर्य है। तो इन्होंने उपदेश देने प्रारंभ किए थे। इन्होंने कहा कि पशु बलि का त्याग कर दो, मांस मदिरा त्याग दो, जमींदारों से मुक्ति दिलानी है, अंग्रेजों से मुक्ति दिलानी है। और सर्वप्रथम इनसे कुल्ली का कार्य करवाया जाता था। किससे, किसका कार्य करवाया था? कुल्ली का कार्य करवाया जाता था। और ताना भगत, जात्रा भगत ने कहा कि ईश्वर ने हमें किसी की गुलामी करने के लिए नहीं पैदा किया है, हम अपने आप में स्वतंत्र है। तो इस बात को लेकर इनका जो विवाद था वो ब्रिटिश शासन से हुआ था। तो इसको आंदोलन को दो चरणों में मान सकते हैं, पहला सामाजिक सुधार आंदोलन और बाद में स्वशासन का आंदोलन। तो भक्तों ने स्वशासन, समानता और भूमिकर समाप्ति की मांग को लेकर आंदोलन प्रारंभ किया। जात्रा भगत की गिरफ्तारी है वो कर ली गई, रांची जेल को उनमें रखा गया। और ये जो आंदोलन था वो अहिंसात्मक विरोध है, अहिंसात्मक आंदोलन रहा है। और बाद में असहयोग आंदोलन में भी इन्होंने सहयोग दिया है। और बाद में जो भगत थे वो कई भागों में, कई शाखाओं में विभाजित हो गए। कोई वैष्णव भगत बन गया, कोई विष्णु भगत बन गया, कुछ शिव भगत बन गए। अलग अलग भक्तों में ये इनका एक जो उच्च वर्ग था वो बच्छी, वो बच्छी भगत बन गया। कौन सा बन गया? बच्छी भगत। बच्छी का मतलब क्या होता है? बच्छी का होता है गाय का बछड़ा या बछड़ी। तो बच्छी भगत बन गए। ये मुख्य रूप से उच्च है, वो मुंडा में उच्च वर्ग है, वो बच्छी भगत कहलाते हैं।
आगे है bhil andolan. bhil andolan है वो गुजरात में भी हुआ है, मध्य प्रदेश में भी हुआ है और राजस्थान में भी हुआ है। तो ये जो मैं bhil andolan की बात कर रहा हूं वो मुख्य रूप से राजस्थान के डूंगरपुर बांसवाड़ा में हुआ था। थोड़ा सा इसका भाग है वो गुजरात से भी टच होता है। तो इसका नेतृत्व है गोविंद गुरु ने किया था। किनने, किन्होंने किया था? गोविंद गुरु ने किया था, दयानंद सरस्वती से प्रभावित होकर। इन्होंने अठारह सौ तिरासी के अंदर संप सभा की स्थापना की थी और इसके माध्यम से जागृति आंदोलन चलाया था। वही बातें, क्योंकि जो आदिवासियों की मुख्य प्रॉब्लम्स है वो क्या है? मदिरापान है, पशु बलि है और मांस का सेवन करना है। तो ये एक शुद्धि आंदोलन था और जिन्होंने इस आंदोलन को अपनाया उनको भगत भील कहते हैं और जिन्होंने इस, इनकी बातों को नहीं अपनाया उनको अभगत भील कहते हैं। और बाद में ये राजनीतिक आंदोलन में बदल गया। सत्रह नवंबर, सत्रह नवंबर उन्नीस सौ तिरासी को, सत्रह नवंबर ही है शायद तक, सत्रह नवंबर उन्नीस सौ तिरासी को बांसवाड़ा के अंदर मानगढ़ पहाड़ी पर, मानगढ़ पहाड़ी पर संप सभा की बैठक चल रही थी, जिसपे अंग्रेजों ने गोली चलाने का आदेश दे दिया और पंद्रह सौ से अधिक भील यहां मारे गए। इस हत्याकांड को दूसरा जलियांवाला बाग हत्याकांड कहा जाता है। बाद में मोतीलाल तेजावत ने एक ही आंदोलन भी भीलों के लिए चलाया। तो ये मुख्य रूप से हमारे janjatiy andolan थे। अब हम कुछ टॉपिक्स जो बचे हुए जनजातीय आंदोलन है उन पे चर्चा करेंगे। तो आप सभी को एडवांस में होली और एक हमारा ऑफर है जो हमारा ऐप है sociology क्लासेज इन हिंदी, जिसमें जो भी हमारे कोर्सेज हैं, जो भी टेस्ट सीरीज हैं, उन सब पर होली के अवसर पर पच्चीस प्रतिशत की छूट दी जा रही है। वैसे तो हमारे रेट है वो बहुत कम है, मार्केट रेट से जो आपको कहीं अन्य उपलब्ध होंगे हम केवल बीस प्रतिशत से कम रेट पे दे रहे हैं। अगर मार्केट में आपको कोई कोर्स है वो पंद्रह हजार रुपये में मिल रहा है, पंद्रह हजार रुपये में मिल रहा है, वो हम तीन हजार रुपये में ही दे रहे हैं, यानी केवल बीस प्रतिशत ही हम ले रहे हैं। फिर भी कॉल्स आते हैं कि सर आपने तो बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया, तो मैं उसमें कमेंट करता रहता हूं कि थोड़े करके हम में बढ़ाना पड़ता है, तो फिर भी पच्चीस परसेंट की छूट है वो हम होली के अवसर पे दे रहे हैं। तो जो कह रहे हैं कि महंगे हैं तो उनके लिए होली के सात दिन का अवसर आपको है, नौ मार्च तक ये हमारा ऑफर चलेगा।
अब है जनजातीय आंदोलन या स्वायत्तवादी जनजातीय आंदोलन। स्वायत्त, स्वायत्त का अर्थ होता है सौ, आयत यानी अलग रहने। तो जनजातियों का वैसे तो हमेशा से ही अलग रहने का स्वभाव रहा है और आजादी के बाद भी, आजादी के बाद भी इनकी कोशिश रही थी कि उनको अलग रखा जाए। तो जो स्वायत्त आंदोलन है वो मुख्य रूप से जो पूर्वोत्तर भारत के राज्य हैं, असम, मिजोरम, नागालैंड, मणिपुर, त्रिपुरा, इन सब में स्वायत्तता को लेकर आंदोलन हुए हैं और उनका जो विलय है भारत के अंदर वो हो तो तभी गया था, लेकिन आज तक भी वहां पर विरोध प्रदर्शन है वो होते रहते हैं। तो इससे पहले नागा जो जनजाति है 1855 में अंग्रेजों के आधिपत्य का विरोध किया था। बाद में फिजो एक नेता है, नागा जनजाति के नेता है, उन्होंने 1946 के अंदर, 1946 के अंदर national counselling, Naga national counselling N N C का गठन किया था और जिसने, इसने 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आज़ादी की घोषणा कर दी। लेकिन भारत सरकार के साथ इनकी वार्तालाप चलता रहा और इनको विशेष राज्य का दर्जा है वो दिया गया है तीन सौ इकहत्तर ए के अंदर। 370 समाप्त कर दिया गया है, लेकिन 371 के तहत आज भी विशेष राज्य का दर्जा मिलता है जिसमें कृषि भूमि को खरीदा नहीं जा सकता। तो इनको अलग-अलग समय पे 1975 में सिक्किम बना था, उन्नीस सौ बासठ में नागालैंड बना था और बहुत सारे यहाँ पे जो संगठन हैं जो इन दिनों में जाकर शांत हुए हैं, वरना उन्नीस सौ सतानवे, अठानवे, दो हज़ार पाँच तक वो भारतीय जो सशस्त्र बल हैं उन पे हमला करते रहते थे और अभी भी होता है। अभी भी जो मिजोरम के अंदर है वो म्यांमार में चले जाते हैं और म्यांमार से तैयार होकर भारतीय सेनाओं पे हमले करते रहते हैं। यानी पूर्णतया तो शांत अभी भी नहीं हुआ है। अगर आप समाचार सुनते हैं तो कभी ना कभी इनकी न्यूज़ है वो आती रहती है। तो इनके लिए एक विशेष कानून बनाया गया है जिसका नाम है सशस्त्र बल विशेष शक्तियां अधिनियम, विशेष शक्तियां अधिनियम। तो इसमें क्या है कि जो अशांत क्षेत्र है, अशांत, इनको क्या कहते हैं, अशांत क्षेत्र बोलते हैं। इनके लिए ये कानून बनाया गया था उन्नीस सौ अट्ठावन के में एक अध्यादेश के जरिए बनाया गया था और इसका नाम है armed force special power act, armed force special power act उन्नीस सौ अट्ठावन में बनाया गया था। और एक शर्मिला इरोन है जिसे आयरन लेडी के नाम से कहा जाता है, जिन्होंने इस के विरोध में, इस कानून के विरोध में अनशन किया था और बाद में उनकी मृत्यु भी हो गई थी।
तो इस प्रकार से नागा ने किया, मिजो जनजाति है उन्होंने भी अंग्रेजों के विरुद्ध और बाद में भारतीय सेना थे उनके खिलाफ भी जो संघर्ष था उनका वो जारी रहा था। इसी प्रकार से असम के अंदर भी बोडोलैंड की मांग को लेकर, किसकी? बोडोलैंड की मांग को लेकर एक संगठन बना था जिसको उग्रवादी संगठन घोषित किया गया है, United Liberation Front of Assam. तो ये क्या है कि यहाँ पे जनजातियां हैं, जनजातियां हैं जैसे कि मेघालय के अंदर तीन जनजातियां हैं, थोड़ी सी खासी जनजाति है, दूसरी पहाड़ी पे जयंती आ जाती है, तीसरे पे कोई और आ जाती है, चौथे पे कोई और आ जाती है, और ये कहते हैं कि हमारे लिए एक अलग देश का निर्माण होना चाहिए, और अगर अलग देश का निर्माण नहीं होता है तो उनको अलग राज्य का दर्जा मिलना चाहिए। लेकिन ये बहुत छोटे छोटे हैं और इससे है वो अशांति बढ़ने का खतरा रहता है। तो अब तो काफी सालों से ये मामला शांत हो गया है, इसको अलगाववादी आंदोलन भी कहते हैं। और झारखंड एवं छत्तीसगढ़ भी स्वायत्तता आंदोलन की ही then है। झारखंड है वो बिहार से अलग होकर बना है और छत्तीसगढ़ है वो मध्य प्रदेश से अलग होकर राज्य बने हैं सन 2000 के अंदर। अब कुछ अन्य महत्वपूर्ण जनजातीय आंदोलन है। सत्रह सौ नवासी के अंदर छोटा नागपुर पठार पर तमार आंदोलन, 1809 से 1828 को गुजरात के अंदर bhil andolan, 1822 से अठारह सौ उनतीस में पश्चिम घाट में रामोसी विद्रोह सरदार चित्तर सिंह के नेतृत्व में हुआ। 1931-32 के अंदर कोल विद्रोह हुआ, 1931-32 में कोल विद्रोह हुआ छोटा नागपुर पठार में, बुद्धू जोया और गंगा नारायण के नेतृत्व में हुआ। 1833 के अंदर खासी विद्रोह हुआ, जयंतियां पहाड़ी पे ये रहते हैं, और तीर्थ सिंह के नेतृत्व में हुआ। 1818 को महाराष्ट्र के अंदर कोली आंदोलन हुआ। कौन सा आंदोलन हुआ? कोली आंदोलन हुआ। ये शराबबंदी के खिलाफ आंदोलन हुआ था, जनजातियां शराब निकाल के बेचती थी तो शराब पे प्रतिबंध लगा दिया गया था, इस कारण से ये आंदोलन हुआ। 1861 में ओडिशा के अंदर जुआंग विद्रोह हुआ, अठारह सौ उन्यासी में नागा विद्रोह हुआ। तो ये छोट कुछ महत्वपूर्ण है, बाकी तो मैंने क्या कहा था कि बहुत सारे आंदोलन है, तो कुछ इनका कालक्रम पूछा जा सकता है, तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेके एक बार इनका कालक्रम याद जरूर कर लें। अब है सामाजिक आंदोलन के चरण। जो का, कल वाला जो वीडियोस था उसमें हमारे ये टॉपिक्स बच रह गए थे। तो चरण कौन से हैं? तो जो सामाजिक आंदोलन होते हैं वो कई चरणों से होकर गुजरते हैं, किसी एक चरण में नहीं होता है। तो हार्टन एवं हट ने पांच चरण बताए। कितने चरण बताए हार्टन एवं हट ने? पांच चरण। पहली अवस्था आती है असंतोष, फिर अत्यधिक संवेगपूर्ण स्थिति यानी असंतोष है वो काफी ज्यादा बढ़ जाता है, फिर उसका औपचारिकरण होता है, फिर संस्थाकरण होता है, फिर समाप्त हो जाता है। इसी प्रकार से गा-, गासन, डासन एवं गेटिस के अनुसार चार अवस्था इन्होंने बताई। पहली प्रारंभिक अवस्था, असंतोष वाली अवस्था, फिर वो लोकप्रिय होने लगता है, क्या हो जाता है, लोकप्रिय होता है, फिर औपचारिक संगठन का निर्माण होता है और बाद में वो आंदोलन संस्थागत हो जाता है। क्या हो जाता है, संस्थागत हो जाता है। हर्बर्ट ब्लूमर ने पांच चरण बताए, ये सबसे महत्वपूर्ण है। ये ब्लू-, ब्लूमर का जो वर्गीकरण है वो उत्तेजना उत्पन्न होना, यानी प्रारंभ में कोई ऐसी बात होगी जिससे उत्तेजना उत्पन्न होगी, फिर जो उस चीज से प्रभावित होते हैं उन लोगों के बीच में सहयोग एवं बंधुत्व की भावना का विकास होगा। इसको मैं किसान आंदोलन के जरिए समझा सकता हूं। जैसे किसान, जैसे ही केंद्र सरकार ने तीन कृषि कानून बनाए, उससे क्या हुई, किसानों के अंदर उत्तेजना उत्पन्न हुई, उनमें आक्रोश उत्पन्न हुआ। आक्रोश उत्पन्न होने से जितने भी किसान थे उनके बीच में सहयोग एवं बंधुत्व की भावना हुई। पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश के किसानों ने कहा कि हम सब एक हैं, हम सब किसान, हमारी एक ही जाति है, किसान है। तो फिर क्या होता है कि जब एकजुट हो जाते हैं तब मनोबल का विकास होता है। तब क्या होता है, जब संगठन में शक्ति होती है ना तो बहुत सारे लोग मिल जाते हैं, तो फिर मनोबल का विकास होता है। और मनोबल के बाद है वो एक विचारधारा का विकास होता है। एक विचारधारा सबकी बन जाती है और बाद में आंदोलन प्रारंभ हो जाता है। और फिर सरकार और आंदोलनकर्ता के बीच में क्या होता है, रणनीति एवं दाव पेच का दौर है वो शुरू होता है। अब है एक चीज मैंने कहा था कि सामाजिक जो आंदोलन है वो सामाजिक परिवर्तन है। साम-, सामाजिक आंदोलन है सामाजिक परिवर्तन की एक प्रक्रिया है। क्या है, एक प्रकार है सामाजिक परिवर्तन है वो कई प्रकारों से होता है। सामाजिक परिवर्तन क्या है, कई प्रकारों से होता है और उन परिवर-, प्रकारों में एक प्रकार है वो किसका है, सामाजिक आंदोलन का है। लेकिन दोनों के बीच में अंतर है। अंतर क्या है कि सामाजिक परिवर्तन है वो एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। सामाजिक आंदोलन है वो पूर्व नियोजित नहीं होते हैं, नियंत्रित नहीं होते हैं, इसके कई कारण हो सकते हैं। लेकिन सामाजिक आंदोलन है वो विशेष उद्देश्य से निर्देशित होते हैं, इसके लिए विशेष प्रयास की आवश्यकता रहती है, इसका नेता और इसका एक संगठन होता है। तो अंत में हम कह सकते हैं कि सामाजिक आंदोलन से सामाजिक परिवर्तन होता है अवश्य, लेकिन जरूरी नहीं कि सामाजिक परिवर्तन से सामाजिक आंदोलन हो।
आगे है सामाजिक आंदोलन के सिद्धांत। ये वैसे कल मैंने करवा दिए थे, लेकिन लास्ट के अंदर वॉल्यूम की प्रॉब्लम आ रही थी, इसलिए ये मैं आज करवा रहा हूं इनको अच्छे तरीके से। तो सामाजिक आंदोलन क्यों होते हैं, इसके कारण क्या है, प्रारंभ क्यों होते हैं, इसको लेकर अलग अलग सिद्धांत है। पहला सिद्धांत है सापेक्षिक वंचन का सिद्धांत। क्या है? सापेक्षिक वंचन का सिद्धांत। ये सिद्धांत स्टाउफर ने दिया। किसने दिया? स्टाउफर ने दिया अपनी पुस्तक the American soldiers. ये पढ़ चुके हैं संदर्भ समूह की अवधारणा के अंदर। तो ये एक मार्क्सवादी विश्लेषण है। मार्क्सवाद ने कहा था कि हमेशा दो वर्ग होते हैं, एक शोषक और एक शोषित। जो शोषित होता है वो क्या करता है? सापेक्षिक रूप से वंचित महसूस करता है और वही आंदोलन करता है। तो इस सिद्धांत के अनुसार सामाजिक संघर्ष तब उत्पन्न होता है जब एक सामाजिक समूह है सापेक्षिक रूप से वंचित महसूस करता है, अपने आप को खराब स्थिति में पाता है, तो वो आंदोलन करता है। और ऐसा ही होता है, कोई भी होता है जो अपने आप को वंचित महसूस करेगा वही करेगा। जैसे महिलावादी आंदोलन है तो महिलाओं ने किया क्यों? पुरुषों के रूप में वो वंचित महसूस करते हैं। दलितवादी आंदोलन है, पिछड़े वर्गों के आंदोलन है, ये सब कभी भी शोषक वर्ग ने आंदोलन नहीं किए हैं। एम एस ए राव ने इस सिद्धांत का समर्थन किया। आगे है विवेकी सिद्धांत। ये सिद्धांत है वो ओल्सन ने दिया। ओल्सन ने अपनी पुस्तक the logic of collective action में दिया। लॉजिक ऑफ कलेक्टिव एक्शन, इसे तर्क सिद्धांत या विवेकी सिद्धांत कहते हैं। इनके अनुसार कि व्यक्ति तभी आंदोलन में भाग लेता है जब उसको लाभ अधिक होता है और नुकसान जोखिम कम होता है, और जब सामूहिक तौर पर आंदोलन होते हैं तो उसमें जोखिम बहुत कम हो जाता है। संसाधन गतिशीलता का सिद्धांत, ये सिद्धांत मैकार्थी एवं जेल्ड ने दिया। इन्होंने कहा कि ओल्सन का जो सिद्धांत है विवेकी सिद्धांत, ये सही व्याख्या नहीं करता है, इस कारण से नहीं होता है। आंदोलन का जो कारण होता है जब उसको संसाधन मिलते हैं, तो संसाधन में क्या होता है? नेतृत्व है, संगठन, संचार जैसे जब संसाधन हो जाते हैं तो उनसे सामाजिक आंदोलन प्रारंभ हो जाते हैं। आगे है हैसियत या असंगति सिद्धांत। असंगति सिद्धांत ये बरम एवं लेंस्की ने दिया है। तो इनके अनुसार जो असंगति है वो समाज में उत्पन्न होती है विषयनिष्ठ असंगति, यानी समाज की संरचना के अंदर असंगति आने से व्यक्तिनिष्ठ तनाव आता है और इस तनाव के कारण असंतोष या विरोध प्रदर्शन होते हैं। संरचनात्मक सिद्धांत है, ये भी महत्वपूर्ण है। संरचनात्मक तनाव का सिद्धांत स्मेल्सर ने दिया, लेंग एवं लेंग टर्नर केलियन ने इस सिद्धांत का समर्थन किया। ये सिद्धांत संरचनात्मक प्रकार्यात्मक है। इसके अनुसार गंभीर समाज संरचनात्मक तनाव उत्पन्न हो जाता है, यानी संरचना के अंदर ऐसी व्यवस्था होती है जैसे कि जातीय संरचना है। जातीय संरचना में क्या होता है कि जो दलित है वो अपने आप को वंचित महसूस करते हैं, तनावग्रस्त महसूस करते हैं। तो जितना ज्यादा तनाव महसूस करेंगे आंदोलन की संभावना उतनी ही ज्यादा हो जाती है।
और इससे क्या होता है, मनोवैज्ञानिक विक्षोभ उत्पन्न होता है। धीरे धीरे घटनाक्रम चलता रहता है और उनमें विक्षोभ है वो उत्पन्न होता रहता है। तो नगरीकरण, प्रवास, बेरोजगारी, इन सब के कारण भी सामाजिक आंदोलन होते हैं। एक है सांस्कृतिक पुनर्जीवन या पुनर्निर्माण सिद्धांत। जो ये सिद्धांत है वो वोलेस ने दिया। किसने दिया? वोलेस ने 1856 में दिया। इन्होंने कहा कि जितने भी ऊपर सिद्धांत दिए गए हैं वो सब नकारात्मक दृष्टिकोण को अपनाते हैं। कोई कहता है कि सापेक्षिक रूप से वंचित महसूस करता है तब करता है, कोई कहता है तनाव के कारण करता है, कोई अनोमी की अवधारणा देता है। लेकिन वालेस ने कहा क्या कोई जरूरी थोड़ी है कि हमेशा जब हम बुरा महसूस करें तभी आंदोलन करें, कुछ अच्छे बदलाव के लिए भी सकारात्मक दृष्टिकोण से भी आंदोलन होते हैं। तो इनका उद्देश्य है संगठित होकर चेत अपने आप को ऐसी स्थिति में ले जाना है जो अधिक संतोषप्रद होती है, अधिक अच्छी होती है, उसमें और ज्यादा सुधार है वो किया जा सकता है, तब आंदोलन होते हैं, यानी सांस्कृतिक पुनर्जीवन या पुनर्निर्माण होता है। तो ये है, तो ये हमारी आज की क्लास थी। आपको अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना और चैनल को अभी अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप कर दें ताकि आपको तुरंत है वो वीडियोज़ मिलते रहें। आपने इतने प्रेम से मुझे सुना, इसलिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।